अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, जमात हफ्तुम के जुग़राफ़िया के सबक नंबर 6 कुदरती ख़ित्ते में हम इस वीडियो में इस्तिवाई ख़ित्ते के बारे में मालूमात हासिल करेंगे।
सबसे पहले इस खित्ते का महल वकू जानते हैं। ख़त्ते इस्तिवा के 5 दर्जे शुमाली और जुनूबी अर्ज़ुल बलद के दरमियान ये खित्ता मौजूद है, जिसमें मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, गिनी और कांगो का किनारा, दरियाए अमेज़न की वादी वगैरह इलाके शामिल हैं। अब देखते हैं यहाँ की आबो हवा कैसी है। गर्मियों का दर्जा हरारत तकरीबन 30 दर्जे सेल्सियस होता है। सालाना औसत दर्जा हरारत 27 दर्जे सेल्सियस होता है। अमल तबखीर का अमल बहुत ज़्यादा होने के सबब यहाँ औसतन बारिश 2500 से 3000 मिलीमीटर होती है, मतलब यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है। गर्म और मरतूब आबो हवा की वजह से दरख्तों के पत्ते गल सड़ जाते हैं, जिसकी वजह से आबो हवा गैर सेहतमंद बन गई है। यहाँ खूब गर्मी और साल भर बारिश होती है। आबो हवा का असर कुदरती नबातात पर कैसा होता है देखते हैं। बारिश बहुत ज़्यादा होने की वजह से यहाँ घने दरख्त पाए जाते हैं। रोशनी हासिल करने के लिए यहाँ की नबातात की ऊंचाई बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए यहाँ खूब घने सदाबहार जंगलात वजूद में आ गए हैं। यहाँ की नबातात में बहुत ज़्यादा तनव्वो पाया जाता है। जंगलात इतने ज़्यादा घने हैं कि कहीं कहीं पर सूरज की रोशनी ज़मीन तक नहीं पहुँचती। यहाँ दलदली इलाके पाए जाते हैं। यहाँ के दरख्तों की लकड़ी सख्त होती है। यहाँ की नबातात में महागनी, ग्रीन हार्ट, चोप सुर्ख जिसे रोज़वुड भी कहा जाता है, आबनोस वगैरह काबिल ज़िक्र है। आगे देखते हैं इस्तिवाई ख़ित्ते की हैवानी ज़िंदगी। इस्तिवाई ख़ित्ते में अलग अलग किस्म के हैवानात पाए जाते हैं। बहुत ज़्यादा बारिश की वजह से यहाँ दलदली इलाके भी वजूद में आ गए हैं, जहाँ मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, एनाकोंडा वगैरह पाए जाते हैं। इसके अलावा दरख्तों पर रहने वाले जानदार गोरिल्ला, चिंपांजी, हॉर्नबिल जिसे अबूकरन कहते हैं वगैरह भी पाए जाते हैं। साथ ही यहाँ जहरीले हशरात भी पाए जाते हैं, जैसे तसे तसे मक्खियाँ। इन मक्खियों की उम्र आम मक्खियों से लंबी होती है।
अब देखते हैं इस्तिवाई खित्ते की इंसानी ज़िंदगी। दलदली ज़मीन, घने जंगलात और ज़हरीले जानदारों की वजह से यहाँ इंसानी बस्तियाँ बहुत कम हैं। यहाँ के लोगों की ज़िंदगी ज़्यादातर कुदरती चीज़ों पर मुनहसर है। यहाँ ज़्यादातर आदिवासी लोग रहते हैं। दलदली ज़मीन या ज़्यादा बारिश की वजह से यहाँ मकानात दरख्तों पर बनाए जाते हैं। इस्तिवाई ख़ित्ते में अफ्रीका और एशिया का पिग्मी कबीला, शुमाली भारत में या ख़ास तौर पर रियासत आसाम के बोरो इंडियन कबीले, मलेशिया के सेमांग काबिल ज़िक्र है।